पूरा मामला देखने के लिए बने रहे हैं हमारे दाथ कही दिनों की चर्चा का विशय बने रहने के बाद एक बार फिर भाजपा ने हर्सवर्दन बाजपई भरोसा जताते हुए शहर उत्तरी से उनको विधायक परतियासी बनाया है जिसके बाद हर्सवर्दन बाजपई चुनावी मैदान में उतर पड़े हैं इस बार उनको फिर से बार उनका क्या मुद्द होगा उनका किस मुद्द बाज काम करेंगे आपको सवागत और ये बताईए आपको एक बार मुका दिया है इन बार आहम मुद्द क्या होंगे चुनाव में आपके लिए देखिए जो लोग मुझे जानते हैं वो अच्छी का मुद्द हमेशा विखास होता है और जब हम लोग ने मानी पारिशत बबलू सोनकर जी ने मानी हमारे वकील साथ इशू सोनकर जी ने प्यूश जी ने अविनाश जी ने जब हम लोग ने राजनीती की शुरुआत करी थी तो हम लोग ने संकल्प लिया था कि हम लोग रियाग राज को सिंगापूर की तरह एक विक्सित छेत्र के रूप में डेवलप करना है, स्मार्ट सिटी के रूप में डेवलप करना है, ये स्मार्ट सिटी की बात, तो मोदी जी की सरकार बनने के बाद उठी, लेकिन हम लोगों का सपना था स्मार्ट सिटी बनाने का, जब लोगों ने पहले से चौकणना करके ऑक्सिजन की तयारी इतनी कर दी थी कि प्रयाग राज अकेला ऐसा जिला है पुरे उत्तर प्रदेश में जहाँ पे ऑक्सिजन की डेफिसेट नहीं हो अक्सिजन की सर्पलस थी और हम लोगों ने प्रयाग राज के साथ-साथ 10 अन्य जिलों को अक्सजिन देने का काम किया, इस तरीके की पहले से तयारी करना की कोई भी आपदा के समय हम लोग मजबूत रहें. यह हमारा सफना है तो विकास और इस तरीके की आपदा से लड़ने की तैयारी करने के लिए हम लोग चनाव लग रहे हैं काफी की पार्टी सिटीजन अमाइंडमेंट दिल लाई जिससे मुस्लिम समाज में काफी बीजेपी को लेकर आप रोज भी रहा है क्या कहेंगे इसके यह डराने का काम विपक्षियों ने किया है और मैं कोई मुस्लिम विरोधी नह बनवाने का काम मैंने किया है यहां के मुख जितमें कब्रिस्तान है उनमें जो रास्ते होते हैं उनकी जो बाउंडरी वाल होती हैं सब को बनवाने का काम मैंने किया है ना जाने कितने मुस्लिम समाज के लोगों को ऑक्सिजन सिलिंडर देने का काम करोना में किया गया और स मेडिकल एड जो होती है मुख्रमंत्री के द्वारा वो मैंने दिल्वाने का खाम किया है तो आप इन सब कारियों से आपको यह नहीं लग रहा होगा को मैं मुख्रित मुस्लिम विरोधी है तो इसलिए मैं आपको कहना चाहता हूं कि सिटिजन अमेंडमेंट बिल में मुस्लिम समाज को गुमरा किया है ओपोजिशन के लोगों ने क्योंकि मुस्लिम समाज जो सिटिजन है हमारे देश के उनके तो वही राइट है जो किसी हिंदू के हैं जो हमारे देश के सिटिजन है लेकिन हमारे देश में बहुत से लोग ऐस अभी पाकिस्तान की बाउंडरी वाल, हम लोग जो बाउंडरी लगी है, अगर हम लोग उसमें कोई गैप दे दें, आपको मैं बता दे रहा हूं, चाहे जितना लोग नफरत की बात करें, केवल नौकरी प्राप्त करने के लिए लागों पाकिस्तानी आ जाएंगे भारत में, क्योंकि वहाँ पे नौकरिया नहीं है, हमारा देश संपन है, तो ये फाइनैंचल मामला है, ये दुनिया में है, मैक्सिको के लोगों को अमरीका वाले रोकते हैं, वहाँ कोई धर्म की बात है क्या, दोनों क्रिश्चियन है, उन नौकरी की बात है, हर देश चाहता है कि हम मैं कोई ऐसा मुद्दा छूट गया हो, जिसको आप इस बात उस लिजना पर सबसे पहले काल करना चाहिए, क्या है इसा है, देखिए, मैंने पिछला चुनाव में लड़ा था, इस मुद्दे पर कि मेरे छेत्र में बहुत धेर सारे रेलवे फाटक थे और मुझे उसको रे मुझे ललकारते रहे कि अरे कुम में तो बहुत काम होगे, अब कुम के बाद पैसा ले नहीं पाऊगे, क्योंकि ये हो गया है कि कुम में बहुत पैसा खर्चा हो गया है, लेकिन उत्री विधान सबा अकेला ऐसा छेत्र है, पूरे प्रियाग राज में, जिसमें कुम के ब कि बड़ा बगाडा साधियावाद और सलोरी छेत्र के लोगों के लिए जो सलोरी फ्लाइओवर बनना है उसका पहला पिलर बनना शुरू हो चुका विकास और यू बेरोजगारी का मुद्धा है सबसे खास आपके सामने चुनौती है विपक्स लगातार कह रहा है कि भाजप कि बुरे वक्त में जब विरोजगारी जादा है तब लोगों का काम चल जाए अब तो इकनॉमिक स्थिती बहुत अच्छी हो गई है आप देख रहे है नाइन परसंट के उपर ग्रोथ इस बार है एट परसंट वर्ल्ड कह रही है और हमारी सरकार के आंकड़े भी बता रह है जो गाओं के लोगों को के खातिज बना जाए चांट्रोल करेंगी और उनको ट्रेनिंग देंगी उसमें उनकी कमाई होगी पूरा पूरा स्टेडियम भरके हम लोगों ने टीचरों को नौकरी देने का काम किया है बहुत से ऐसे मेरे साथ ही है जिनकी नौकरी इस बार ल रोजगार इस तरह की चीजों कहना बहुत असान है लेकिन जब आप बीफ में आकड़ों में जाएंगे तो आप आएंगे कि जो हमारा पर्फॉर्मेंस है उतना पर्फॉर्मेंस किसी तरकार का आज तक रहा नहीं तो यह थे हमारे साथ साहर उत्तरी के विदायक और प्रति कि यारोग के दौर तो जारी रहेंगे फिलाल ताजा खबरों के लिए वर्ल्ड मीडिया टाइम नीच पर बने रहिए सेद मौमाद आमिर परियाग राज देश-दुनिया की खबरों के लिए वर्ल्ड मीडिया टाइम न्यूज चानल को सब्क्राइब करे